Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Tally Prime की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Tally Prime में Sells Voucher क्या है और उसमें Transactions कैसे Record करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि Tally में Purchase Voucher क्या है और उसमें Transactions कैसे Record करते हैं हमने आपको Purchase Voucher वाली वीडियो में बताया था कि Purchase Voucher, Sells Voucher, Debit Note Voucher और Credit Note Voucher मुख्यता माल यानि Goods से संबंधित होते हैं साथ ही इन चारों Vouchers में समान रूप से उपयोग होने वाली कई जानकारियां भी दी थी आप उन सभी बातों को अच्छे से समझना चाहते हैं तो Purchase Voucher वाली वीडियो अवश्य देख लें Purchase Voucher वाली वीडियो में हमने एक महतुपुन बात भी बताई थी कि Tally ने इन चारों Vouchers में Transactions Record करने के लिए तीन Modes दिये हैं Item Invoice, Accounting Invoice और As Voucher और इन तीनों Modes के बारे में भी हमने आपको अच्छे से समझाया था साथ ही ये भी बताया था कि Modes कैसे Change करते हैं चली आगे बढ़ते हैं और एक बार फिर से Sales Voucher के बारे में बता देते हैं जब व्यापार में खरीदे गए माल या Manufacturing यानि निर्मान की स्थिती में तयार माल का विक्रे किसी Customer को Cash या Credit पर किया जाता है तो उस Transiction को Sales Voucher में Record करते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि व्यापार का सबसे महत्पून काम है Sales और प्रतीक Sales के साथ हमें उसका Bill भी देना होता है तो आईए देखते हैं कि Sales Invoice कैसे बनाते हैं अभी हमने Tally में अपनी Company ओपन कर रखी है और हम Gateway of Tally पर हैं Sales Voucher के लिए V प्रेस करें अब F8 की प्रेस करें देखे ऐसा करते ही Sales Voucher Creation विंडो आ गई है और ये Item Invoice मोड में है और इसकी पहचान ये है कि इसमें यहाँ पर हमें Name of Item लिखा हुआ दिखाई देता है आई अब हम Sales का पहला Transaction देख लेते हैं हमने SK Traders को 1 July 2020 को Sony TV 20 इंच वाले 2 नग 25,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से और Sony TV 30 इंच वाले 2 नग 35,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बेचे जिसका कुल अमाउंट 120,000 रुपए हमें नकत प्राप्थ हो गया सबसे पहले F2 की प्रेस करके वाउचर की तारिख पदल लेते हैं Enter प्रेस करें Party Account Name के आगे पार्टी का नाम सेलेक करना होगा यहां समझने के बात यह है कि यदि हम कोई माल बेचते हैं और उसका पैमेंट कैश या फिर बैंक के चेक से हाथों हाथ यानि माल देते समय ही प्राप्थ हो जाता है तो यहां Party Account Name में हमने जिस भी तरह से पैमेंट प्राप्थ किया है यानि यदि कैश प्राप्थ हुआ है तो कैश अकाउंट और यदि कस्टमर ने चेक दिया है तो वो चेक जिस बैंक में जमा करने वाले हैं उस बैंक का अकाउंट सेलेक करना होगा ध्यान रखें यदि माल डिलीवरी के समय ही चेक से पैमेंट आ जाता है तो इसे भी cash sell ही माना जाता है बस फर्क इतना है कि cash हमारे हाथ में ना आते हुए चेक के माध्यम से सीधे bank में जमा हो जाएगा और यदि हमने ये माल किसी को उधार यानि credit पर बेचा है तो यहाँ जिस customer को माल उधार बेचा है उसका account select करना होगा हमने ये माल cash payment लेकर बेचा है इसलिए list of ledger accounts में से हम cash account select कर रहे हैं एंटर प्रेस करें यहाँ dispatch details की छोटी window आ रही है इसमें माल के dispatch यानि delivery से संबंधी details दी जा सकती है हम कोई detail नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए control और A से इसे accept कर लेते हैं dispatch details के बाद party details की window आती है इसमें आप buyers details यानि जिसे आप माल बेच रहे हैं उसकी जो भी details देना चाहें दे सकते हैं अब यहाँ sales ledger में sales account select करें हम name of items में आ गए हैं यहाँ हमें stock item का नाम select करना होगा stock item के नाम के लिए उसका पहला अक्षर type करें जैसे हमने sony tv 20 inches के लिए type किया S यह देखे right side में list of stock items आ रही है और उसमें हमारे दोरा type किये गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम highlight हो रहे हैं और उनके नाम के साथ ही वो item अभी कितनी quantity में हमारे पास stock में है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम item का नाम select कर रही है ऐसा करते ही हम quantity field में आ जाएंगी यहाँ जो stock item select किया है वो जितनी quantity में बीचा है वो type करें enter press करें यहाँ उस stock item का विक्रे मोल्य यानि cells rate type करें enter press करें यह देखिए amount field में उस stock item का पूरा मुल्य आ गया है enter press करते हुए आगे बढ़ें इसी तरह आपने जो भी stock items sell किये हैं वे सभी एके करके यहाँ पर select कर लें अबंत में enter press करते हुए end of list select कर लें enter press करते हुए आगे बढ़ें narration में आप इस cell से संबंध जो भी details देना चाहें वो type कर दें और फिर enter press करते हुए इस voucher को accept कर लें माल के साथ हमें party को bill भी देना होगा बिल का print कैसे निकालते हैं यह हम आपको आगे बताएंगे अभी सर्फ समझने के लिए कि बिल किस तरह का दिखेगा हम उसका print preview देख लेते हैं उसके लिए page up की press करें देखे हमने जो voucher अभी save किया था वो दिखाई पड़ रहा है अब आप यहां top menu बार में print option देख रहे हैं उसके लिए alter और p की इसको press करें यहां से हमें current select करना है उसके लिए या तो यहां mouse से click करें या r press करें अब यहां print preview के लिए या तो preview पर click करें या i press करें इस बिल को अच्छे से देखने के लिए या तो यहां zoom पर click करें या alter और z press करें अब आपस विल्ग को स्क्रोल करके अच्छे से देख सकते हैं अब बाहर आने के लिए स्केट की का उप्योग करें ध्यान रखें सेल्स वाउचर में पार्टी अकाउंट नेम हमेशा उपर रहता है और इसमें यदि नकद लेकर माल बेचा है तो कैश अकाउंट यदि चेक लेकर माल बेचा है तो जिस बैंक में चेक जमा करने वाले हैं उस बैंक का अकाउंट और यदि उधार यानि क्रेडिक पर माल बेचा है तो जिस पार्टी को उधार माल बेचा है यानि कस्टमर का अकाउंट सिलेक करना होता है और इसके बाद sales ledger आता है जिसमें हमेशा sales से संबंधी जो भी ledger होगा वो select करना होता है आईए अब दूसरा transaction देख लेते हैं हमने मोहन ट्रेडर्स को 31 जुलाई 2020 को एक टन वाले गोदरे जैसी 6 नग 35,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से और सोनी टीवी 20 इंच वाले 2 नग 24,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से उधार बेचे जिसका कुल अमाउंट 2,58,000 हुआ Gateway of Teleper voucher के लिए V press करेंगे Sales voucher के लिए F8 प्रेस करेंगे Item invoice में जाएंगे फिर F2 की प्रेस करके voucher की तारिख बदल लेते हैं यहां party account name डालेंगे यहां dispatch details की छोटी विंडो आ रही है इसमें माल के dispatch यानी delivery से संबंधी details दी जा सकती है हम कोई detail नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए control और A से इसे accept कर लेते हैं dispatch details के बाद party details की विंडो आती है देखे हमने जिस party का leisure select किया था उसकी पूरी details आ रही है sales leisure इसमें sales account लेंगे और फिर name of item यह हमने लिया गोद्रेज AC एक तन देखे list of stock items में सभी stock items के नाम के बाद वे कितनी quantity में stock में हैं यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हमारे पास 5 AC ही हैं जबकि हम bill 6 AC का बनाने जा रहे हैं और हमने उपलब्द stock का ध्यान नहीं दिया और stock item से लेख करके आगे बढ़ गए जब आप quantity लिखकर एंटर प्रेस करेंगे तो एक negative stock का message आएगा फिर भी आप bill बनाना चाहते हैं तो एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें यदि आप उस item का bill नहीं बनाना चाहते हैं तो backspace key से item के नाम पर जाकर उसे delete कर दें और यदि उसके इस्थान पर आप कोई दूसरा item लेना चाहते हैं तो list में से उससे select कर लें हम वापस गोद्रे जैसी one time select करके आगे बढ़ रही हैं यहां quantity में by default वही quantity आ रही है जो हमने अभी type की थी हम यही रहने दे रहे हैं अब यहां पर rate डालेंगे यदि बिल में एक से ज्यादा items हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके select कर लें narration डालें और अंत में इस window को accept कर लें कई बार ऐसा भी होता है जैसे कि हमारे पास 5 AC पहले से stock में थे और 5 हमने आज और खरीदे हैं जिसके entry अभी हमने computer में नहीं की है यानि जिनका transaction अभी record करना बाकी है और कोई ग्रहक माल लेने आ गया तो computer में stock तो 5 AC का ही दिखेगा जबकि हमारे पास 10 AC stock में है यदि आप चाहते हैं कि भविश्य में transaction record करते समय negative stock का message ना आए तो आप F12 की प्रेस करें यहाँ one or negative stock balance को no करके window को accept कर लें हम ऐसा नहीं चाहते हैं इसलिए escape की प्रेस करके बाहर आ गए हैं आईए इस build का भी print preview देख लेते हैं उसके लिए page up की प्रेस करें पहले हमने आपको print preview देखने का एक तरीका बताया था यहाँ पर दूसरा तरीका देख लेते हैं उसके लिए control और R की प्रेस करें और फिर यहाँ से print preview के लिए I की को प्रेस करें बिलको अच्छे से देखने के लिए zoom पर क्लिक करें अब बाहर आने के लिए escape की का उप्योग करें चले एक और transaction तेजगती से कुछ नया सीखतें वे record कर लेते हैं 31 जुलाई 2020 को हमने मोहन ट्रेडर्स को सोनी टीवी 20 इंच वाले दो नग 26,000 रुपए प्रतीनक के हिसाब से बेचें जिनका कुल अमाउंट 52,000 रुपए हमें HDFC बैंक के चेक नंबर 121254 डेटेट 31 जुलाई 2020 से माल डिलिवरी के साथ ही प्राप्त हो गया Gateway of Tally से voucher के लिए V प्रेस करेंगे, sales voucher के लिए F8 की प्रेस करेंगे, date के लिए F2 की प्रेस करेंगे फिर party account name सेलेक करेंगे जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि माल देते समय ही हमें चेक प्राप्त हो जाता है तो हम उस चेक को अपनी जिस बैंक में जमा करने वाले हैं जैसे कि हम State Bank of India में जमा करने वाले हैं तो यहाँ party account name में State Bank of India को सेलेक करेंगे फिर dispatch details दें और फिर party details डालेंगे आप जिसे माल बेच रहे हैं यदि उसका लेजर आपके यहाँ बना हुआ है तो party details में bias details देने की ज़रूरत नहीं है list of leisure accounts आ रही होगी उसमें से party का नाम सेलेक कर ले हम मोहन ट्रेडर सेलेक कर रहे हैं ऐसा करते ही उसका पूरा पता जो आपने उसका leisure बनाते समय दिया होगा वो आ जाएगा enterprise करते हुए आगे बढ़े यदि आप dispatch details तथा party details के अलावा कुछ अन्य details भी देना चाहते हैं तो उसके लिए more details option है इस पर mouse से क्लिक करें या control के साथ i key प्रेस करें ऐसा करते ही list of more details आ रही है इसमें से आप जिस तरह की details और देना चाहते हैं उसे select करें हम order details को select कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही order details की छोटी window आ गई है अब आप यहाँ order से संबंधे जो भी details देना चाहें दे सकते हैं हम कोई details नहीं देना चाहते हैं इसलिए escape की से वापस पहले वाली screen पर चल रहे हैं sales ledger में sales account लेंगे यहां से name of item चुने quantity डाले rate डाले यहां वही rate आ जाएगा जिस rate में आपने पहले यह माल बेचा होगा आप चाहें तो इसे change कर सकते हैं यदि बिल में एक से ज्यादा items हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके select कर लें अब end of list select कर लें bank allocation दें यहां पर transaction type में जिस तरह से payment हुआ है space bar press करके list of transaction type में से उसे select करें हम jack select कर रहे हैं instrument number में customer ने जो check दिया है उसका number type करें instrument date में customer के check की तारीख type करें bank के आगे customer ने जिस bank का check दिया है उस bank का नाम type करें फिर narration type करें और control और किसे से accept कर लें यदि आप चाहते हैं कि भविशी में transaction record करते समय party details और dispatch details की window ना आये तो आप F12 की प्रेस करें अब यहां से अपनी जरूरत के इसाब से इन options को no करके window को accept कर लें नो करने पर इस तरह की window नहीं आएगी और इसके बाद भी यदि आपको काम के बीच उनकी जरूरत लगती है तो आप इन्हें more details की साहता से ला सकते हैं इसके विपरित यदि आप चाहते हैं कि voucher बनाते समय स्वता ही इस तरह की window आए तो आप इन्हें yes करके window को accept कर लें हम कोई changes नहीं कर रहे हैं और escape की press करके पहले वाली screen पर चलते हैं अंत में हमनी जो पांच AC अशुक ट्रेडर से खरीदे थे जिनकी entry करना रह गई थी वो अब कर लेते हैं कर दोते हैं इस वीडियो में आपने sales voucher के बारे में जाना इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको debit note voucher क्या है और उसमें purchase return की transaction कैसा record करते हैं ये बताएंगे